हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात कर लेते हैं alembic ltd की। क्विकली एनालिसिस देख लेते हैं। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। तो alembic ltd में आप देख रहे हो कि स्टॉक में एक वॉल्यूम स्पर्ट रहा, 20 डे ईएमए का एक सपोर्ट बन के यहाँ से स्पाइक हुआ है। 151 के साइकोलॉजिकल लेवल के करीबी स्टॉक में क्लोजिंग आई है। यहाँ पे अगर आप नोटिस करते हैं तो कुछ प्रॉफिट बुकिंग भी रही ऊपर, बिकॉज रेजिस्टेंस जोन था। रेजिस्टेंस कुछ इस ट्रेंड लाइन के साथ बिल्कुल स्पेसिफिक बनती है और यहाँ पे वही लेवल आज काम करते हुए नजर आया ट्रेंड लाइन का। सेम एज इट इज नीचे को स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बनते हैं, तो इसी जोन में चल रहा है। हालाँकि यहाँ से स्टॉक कई बार ऊपर भी गया, तो स्टॉक के जो हाई है वो है 158 के अराउंड। तो क्या यहाँ पे नेक्स्ट सेशन में चल सकता है? डेफिनेटली अगर यहाँ ब्रेकआउट दे रहा है तो नेक्स्ट सेशन में टारगेट यही देखने को मिलेंगे 158। फिलहाल ज़्यादा अपन हाई नहीं करते हैं टारगेट 158, और बाय एनी मीन्स अगर इसके ऊपर चल रहा है तो भाई 165 के अराउंड कुछ इसी तरह से स्टॉक अपन को ऊपर की दिशा में देखने को मिल सकता है। अब बात आती है कि भाई यहाँ पे चल तो जाएगा ठीक है, तो क्या पहले कोई पुल बैक आएगा या उसके बाद चलेगा? यहाँ पे वन आर टी एफ के अकॉर्डिंग अगर आप देखें तो ऑलरेडी ओवर बॉट है स्टॉक, तो एकदम से तो भाई आपको मोमेंटम नहीं देखने को मिलेगा। स्टॉक बनाएगा यहाँ पे कुछ सपोर्ट जो कि रहेगा यहाँ कहीं तक अपना सपोर्ट आएगा 147 पे, या फिर फर्दर अगर नीचे आ रहा है तो 144 भी आ सकता है यहाँ, बिकॉज 21 डे ई एम ए का सपोर्ट है जो कि है वन आर टी एफ के अकॉर्डिंग। तो कुछ यहाँ पे ये अपना सपोर्ट बन सकता है कि बाय एनी मीन्स अगर पुल बैक आ रहा है, बिकॉज वन आर टी एफ पे कुछ कूलिंग होनी चाहिए, तो यहाँ कहीं तक फिर ये निकलेगा तो अच्छा निकलेगा। ओवरऑल वन डे टी एफ के अकॉर्डिंग अगर आप देखते हैं तो स्टॉक चल सकता है काफ़ी, बिकॉज ओवरऑल फिर से बुलिश हो रहा है, मूविंग एवरेज यहाँ पे क्रॉस ओवर हो चुका है। वीकली टी एफ के अकॉर्डिंग देखें तो यहाँ पे वापस से एंट्री ले रहा है ओवरबॉट टेरिटरी में, तो जो भी टारगेट रहेंगे बड़े नहीं रहेंगे। वीकली टी एफ के अकॉर्डिंग भी ये क्लियर हो गया। तो स्टॉक में यहाँ पे अगर ब्रेकआउट दे रहा है तो पहला टारगेट तो आता है 158 और नेक्स्ट आता है 165। इफ सस्टेन देन 170, बस यही अपने टारगेट हैं, इससे ज़्यादा के ऊपर के लिए अभी टारगेट है नहीं। और यहाँ पे ब्रेकआउट अगर दे देता है तो भाई स्टॉक को सस्टेन करना होगा ये लेवल, यहाँ कहीं सस्टेन करेगा तभी ऊपर के लिए टारगेट देखेंगे। अगर ये सस्टेन नहीं कर रहा है तो ट्रेंड रिवर्सल रहेगा, तो उसके साथ भी आपको सावधानी इतनी ही बरतनी पड़ेगी। यहाँ पे अगर आप देखें Alembic के जो रिजल्ट रहे थे इस बार के Alembic ltd के, वो ठीक रहे थे। यहाँ पे 51 सी आर का यहाँ पे सेल्स था, लास्ट टाइम 37 था, नेट प्रॉफिट इस बार 56 था और लास्ट टाइम ये 44 था। ई पी एस 2.17 हो गया बढ़ के। इन्वेस्टर्स की बात करते हैं तो एफ आई आई एस ने हल्के स्टेक बढ़ाए यहाँ पे 1.42% का हो गया है। और डी आई की बात करें तो 0.04, डी आई में एस बी आई और I T I small cap fund है। तो ओवरऑल यहाँ पे नियर ब्रेकआउट तो है बट इंपॉर्टेंट है, या अगर कोई फ्रेश बाय करना चाहता है तो या तो ब्रेकआउट के बाद बाय करे या फिर नीचे आ रहा है तो यहाँ 147 और 145 के आसपास देखे। फिलहाल इस जोन पे है जहाँ पे बाय मत करिएगा, क्योंकि अगर यहाँ से गिर जाता है तो आप फंस जाएंगे ऊपर और स्टॉक में भी यहाँ तक वापस आ जाए और फिर यहाँ से अप ट्रेंड ले, तो इससे बेटर है कि भाई नीचे देखो या ब्रेकआउट के बाद देखो, दो मोमेंटम सही बनेंगे। रिसेंटली डिविडेंड भी आया टू पॉइंट फोर्टी रुपीज़ का, 11 सितंबर इसकी पेमेंट डेट है और फिफ्थ अगस्त को ये एक्स हुआ था। तो एज ऑफ आई यहाँ पे मैंने Alembic Limited अच्छे से बता दिया है, ई एम ए के अकॉर्डिंग, आर एस आई के अकॉर्डिंग। एक चीज़ और बता दूं, मैं लाइव सेशंस भी लेता हूँ मार्केट आवर में सुबह 10 बजे से 1 बजे तक और शाम 9 बजे भी लाइव आता हूँ। तो आप अपनी QUERIES क्लियर करने के लिए लाइव सेशन में इंटरेक्ट कर सकते हैं। यूट्यूब पर स्ट्रीम होती है, फ्री ऑफ कॉस्ट होती है और आपकी QUERIES भी जल्दी क्लियर होंगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.